नमस्कार दोस्तों आप सबों का स्वागत बहुत ही महतपूर्ण प्रस्ण है दोस्तों आप इसे पुरा जरूर देखें तो चलते हैं प्रस्णी की और प्रस्ण है दोस्तों आपका विश्व के कुल छेतर फल का कितना परतिसत छेतर फल भारत में इस्तित है यानि कि दोस्तो का छेत्र फल जो है कि भारत में हिस्सा इतना पड़ता है तो चलते हैं अगले प्रश्णी की और प्रस्ण बहुत अच्छा है यह प्रस्ण आप सभी भी जानते होंगे कि भारत में जनगन्ना की अबधी है तो भारत में परतियेक 10 words में जनगना क्या जाता है जन संक्या की गिंती क्या जाता है option number 1 बिल्कुल सही दोस्तो तो चलते हैं अगले प्रश्णी के और प्रश्ण है दोस्तो देखिए भारत की कूल जन संक्या कितनी है यनि कि दोस्तों यह 2010 के अनुसार जनगना है तो यह है भारत की कुल जन संख्या कितनी है तो दोस्तो इस प्रश्ण को उत्र हो जाएगा option नमर ए बिल्कुल सही है 121.08 करोल इतना है दोस्तो यह जन संख्या तो चलते हैं अगले प्रश्ण की प्रस्ण है दोस्तो आपका भारत की सबसे बरी जन जाती है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा दोस्तो आपका option शी बिल्कुल सही है गेंडा तो चलते हैं अगले प्रश्ण की प्रस्ण है दोस्तो बिष्व की कुल जन संख्या का कितना जन संख्या भारत में निवास करती है तो यह है दोस्तो आपका 17.5 परतिसाथ आप्शन नमर ए बिल्कुल सही है दोस्तो तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रस्न है भारत का कूल छेतर फल कितना है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका आपका आप्शन नमर भी बिल्कुल सही है 32,87,263 वर्ग किलो मीटर है ओप्शन भी बिल्कुल सही है तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रस्न है आपका 7 नमर भारत के दक्षीन छोर को क्या कहा जाता है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जääगा आप्शन डी बिल्कुल सही है इंद्रा पॉाइन्ट है तो चलते हैं अस्थल ये सीमा की लंबाई कितनी है तो इस प्रश्ण का उत्र आज़ेगा ओप्शन भी बिल्कुल सही है 15200 किलो मीटर तो चलते हैं अगले प्रश्ण की उर प्रश्ण आपका 9 नंबर भारत की कूल समुंदरी टटिये रेखा ये सीमा की लंबाई कितनी है तो भारत की कूल समुंदरी टटिये ये समुंदर भारत में कितना दूर तक सटा हुआ है वर रेखा ये टट है तो इस प्रश्ण का उत्र आज़ेगा ओप्शन ए बिल्कुल सही है 7516.5 किलो मीटर 7516.5 किलो मीटर तो चलते हैं अगले प्रश्ण की और प्रश्ण है आपका भारत की मुख्य भूमी से लगे समुंदरी टटिये रेखा शीमा की लंबाई कितनी है तो दोस्तो भारत के समुंदरी टटिये शीमा रेखा की लंबाई कितनी है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका आप्षन सी बिल्कुल से यह एक सट सो किलो मीटर है मुख्य दोस्तो भारत की मुख्य भूमी से लगे समुदरी टटिया रेखा सीमों की लंबाई कितनी है तो यह है दोस्तो आपका एक सट सो किलो मीटर और कुल था दोस्तो आपका पूरा कुल था आपका 7516.5 किलो मीटर यह टोटल समुदरी टटिया रेखा था और दोस्तो मुख्य कितना है एक सेट सो किलो मीटर तो चलते हैं अगले प्रश्ण की और प्रश्ण है आपका 11 नमर भारत का मनक समय सारे 82 डिगरी पुर्वी देसंतर रेखा किसके मज से होकर गुजरती है तो भारत के समय रेखा सारे 82 डिगरी पुर्वी देसंतर जो गुजरता है दोस्तों हुआ है गुजरता है मिरजापूर से होकर तो चलते हैं अगले प्रश्णी की और प्रश्ण आपका 12 नमर सूर्य की उर्जा का मुख्य स्रोत क्या है तो इस प्रश्णी का उत्तर हो जाएगा आपका option B बिल्कुल सही है ना भी किया सनलयान चलते हैं अगले प्रश्णी की और प्रश्ण आपका भारत में राजियों की कुल संख्या कितनी है तो यह है दोस्तो राजियों की संख्या 29 ओक्षन नमर डी बिल्कुल सही है प्रश्ण है आपका सूर्य का मुख्य संगठक क्या है सूर्य का मुख्य संगठक क्या है तो दोस्तो इस प्रश्णी का उत्तर हो जाएगा आपका सूर्य का मुख्य संगठक है दोस्तो आपका ऑप्सन नमर ए बिल्कुल सही है हाइटरोजन और हिलियम सूर्य का मुख्य संगठक है तो चलते हैं अगले प्रश्णी की और समुंद्री मील 12 समुंद्री मील तो चलते हैं अगले प्रश्ण की और प्रश्ण है करक रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है करक रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है आठ राज्यों से होकर गुजरती है तो चलते हैं अगले प्रश्ण की औ प्रस्न है दोस्तो सूर्य का दुइत्ममान सत्य क्या कहलाता है सूर्य का दुइत्ममान सत्य कहलाता है दोस्तो आपका सुक्र आउप्शन नमर बी बिल्कुल सही है परकास मंडल तो चलते एगले प्रस्न की और प्रस्न है पिर्थिवी की सबसे निकट इस्थित गरह कौन सा ह पिर्थवी कि सबसे निकट गञा है सुक्र 10 नमर बिलकुल सही है तो चलता एगले долларов प्रशनिक्योंवर प्रश्ण और będą सभची नंबर सबसे प्राचिंतम परवत City से माना जता है सबसे प्राचिंतम परवत है दुस्तो अराबली जोकी राजस्थन में है तो चलते एक प्रश्ण की और प्रस्ण है प्रस्ण है 21 नमबर सबसे नवीन प्रवत किसे माना जाता है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number C बिल्कुल सही है हिमालाई को सबसे नवीन प्रवत माना जाता है तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रस्न है भारत के किस राज का प्राची नम नेफा था तो वह था दोस्तो अरुनोचल परदेश का option number D बिल्कुल सही है भारत की पर्थम जनगनों की शुरुवात लौड मेयो के शासन काल में किस वर्ष की गई थी तो दोस्तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका option number B भारत में पहली वर जनगनों क्या गया था 1872 में और क्या गया था दोस्तो लौड मेयो के शासन काल में तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रस्न है दोस्तो सबसे गर्म एवं चमकिला गरह कौन सा है सबसे गर्म एवं चमकिला गरह कौन सा है तो वह है दोस्तो आपका सुक्र तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रस्न है सूर्य के सबसे निकट इस्तिद गरह कौन सा है तो इस प्रश्णिक उतर हो जाएगा बूध आप्शन नमर सबसे निकट इस्तिद गरह है सूर्य के सबसे निकट गरह है तो वह है दोस्तो आपका आप्शन नमर डी बिल्कुल सही है बूद सबसे निकट गरह है सुर्यका तो चलते है अगले प्रश्णी के और प्रस्ण है 26 नमर सारवधिक उपगरह वला गरह है सारवधिक मतलब दोस्तो सबसे ज़्यादा उपगरह किसको है तो वह है दोस्तो ब्रस्पती को आप्शन नमर ए बिल्कुल सही है अगला प्रस्ण है दोस्तो आपका भारत की पर्थन नियमित जनगन्ना 1881 इस्वी में किसके सासनकाल में शुरू हुआ था प्रस्ण है दोस्तो भारत में नियमित गन्ना भारत में नियमित यानि दोस्तो परतियक 10 वर्थ में जनगन्ना होना चाहिए वह किसके सासनकाल में श चुद्र गरा कीन दो गरा के बीच में इस्तित है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा दोस्तो आपका आप्शन नमर डी बिल्कुल से चंद्रमा पर इसे सांथ सागर भी कहा जाता है तो चलते है अगले प्रश्ण के और प्रश्ण है बिना उपगरा वला गरा कांसा है यानि कि दोस्तो इसको एक भी उपगरा नहीं है वह कांसा गरा है तो वह है दोस्तो बूद और सुक्र आप्शन नमर ए बिल्कुल से है तो चलते है अगले प्रश्ण के और प्रश्ण है भ सबसे आप जो तरह देखते हैं वह सुक्र है और सबसे पहले संच को तरह देखते हैं दोस्तों वह भी सुक्र है इसलिए से भोर और संच का तरह कहा गया है सुक्र को चलते अगले प्रश्ण की और प्रश्ण है सबसे बरा उपगरा कांसा है सबसे बरा उपगरा कांसा है तो इस प्रशन का उतर जाग दोस्तों, 2021 में इस जन्गना में ज्याती में अलग विभाजन हुआ था, तो चलते हैं अगले प्रशन की दोस्तों, सौर मंडल का सबसे बड़ा एवं भारी उपगरा, दोस्तों बारी गरा है, तो यह है दोस्तों आपका आप्शन नमर, शी संक्या दिवस मना जाता है 11 जुलाई को चलते एगले प्रश्णी की और प्रश्ण है विश्व जन संक्या दिवस मना जाता है विश्व जन संक्या दिवस कब मना जाता है तो इस प्रश्णी को उतर जाएगा option नमर ए बिल्कुल से दुस्तों 11 जुलाई को मना जाता है प्रश का कुल जन संक्या घनत्व परती वर्ग किलो मीटर कितना है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आप्सन नमर B बिल्कुल सही है तो चलते हैं एगले प्रश्ण के ओर परती वी के बिपरीत दिसां में घुमने वाला उपकरदो जो है कि पिर्थिवी के विप्रित दिशा में घुरता है यानि कि उल्टा घुरता है तो चलते है दोस्तो एगला प्रश्ण की और प्रश्ण है भोई स्तीर उपगर है कि उचाई कितनी होती है तो इस प्रश्ण का उतर हो ज़ेगा उप्शन नमर डी बिल्कुल तो दोस्तो 36,000 किल प्रश्ण है आपका चंदरम किस उपगरा का एकमात उपगरा है तो वह है दोस्तो पिर्थिवी का एकमात उपगरा है चंदरम तो चलते है दोस्तो और उसे जिवास्म गरा भी का जाता है चंदरम को भारतिय अंत्रिक्ष कारिक्रेम के जनक किशे माना जाता है तो इस प्र भी बिलकूल से यह दोस्तों डॉक्टर बिक्रम सारा भाई को भारतिये अंत्रिक्ष कारिक्रम का जनक माना जता है तो चलते हैं अगले प्रश्ण की और प्रश्ण है दोस्तों बहुत ही काफी जाना पैचाना है बासकोर डिगामा किस देश की निवासी था तो बासकोर डिगामा था आप सभी भी जानते हैं कि पूर्थ काली था ओप्शन नमर सी बिल्कुल सही है तो चलते एक लिए प्रश्णी क्यों प्रश्ण है आपका गोतम बूध का जन्म कब हुआ था तो इस प्रश्णी का उत्तर हो जागा दोस्तो आपका ओप्शन नमर सी बिल्कुल सही है 563 इसापूर में गोतम बूध का जन्म हुआ था लूबनी में नेपाल में और भारत का प्रथा मिसाइल कौन सा है भारत का प्रथा मिसाइल कौन सा है इस प्रश्णी का उत्तर हो जागा अकास मिसाइल मार करती है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका आपसर नमबर C बिल्कुल सही दोस्तो जमीन से हवाँ में आकास मिसाइल मार करती है जमीन से हवाँ में तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रश्न दोस्तो बहुत ही काफी जाना पचाना है पलोसी क का यूद कभ हुआ है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा अउक्षा सही है 1757 इस वी में तो चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है दोस्तो साथ नमर बक्सर कायूद कब हुआ था बक्सर कायूद कब हुआ था तो सभी जानते दोस्तो बहुत ही जी प्रश्ण है 1764 इस वी में बक्सर कायूद हुआ था तो यही प्रस्ण बहुत अच्छा है दोस्तो ओप्शन नमर बी बिल्कुल सही है 1906 इसवी में मुसलिम लिंक की अस्थापना की गई थी चलते हैं अगले प्रस्ण की ओर प्रस्ण है दोस्तो कि भारतिय अंत्रिक्ष अनुसंदान संगठन इसरो का मुख्याले कहां है प्रस्ण है भारतिय अंत्रिक्ष अनुसंदान संगठन इसरो का मुख्याले कहां पर इस्तित है तो दोस्तो इस प्रस्ण का उत्तर वा जाएगा आपका आपसर नमर बी बिल्कुल सही है बंगलोर में भारतिय अंतरिक संगठन यानि कि दोस्तो इस रोग का मुख्याले कहा है बंगलोर में बंगलोर में है तो चलते एगले प्रश्णी की और प्रस्ण है दोस्तो कौन एक टेक रोधी मिसाइल है कौन एक टेक रोधी मिसाइल है तो इस प्रश्णी को तरह गया उप पर्थम विश्वयूद कब से कब तक चला था दोस्तों यह प्रशने भी बहुत जाना पैचाना है और आप सभी भी जानते हैं कि पर्थम विश्वयूद शुरू हुआ था 1914 में और 1918 में खतम हो गया था यानि कि 1914 से 18 तक पर्थम विश्वयूद चला था तो चलते हैं अगले प्रशने की ओर प्रशने है दोस्तों आपका अस्त्र मिसाईल कहां से कहां मार करती है दोस्तों इस प्रशने का उत्तर हो जाएगा आपका आप्शन नमर सी बिल्कुल सही है हावा से हावा में तो चलते हैं अगले प्रशने की ओर प्रशने दोस्तों आपका तेरे नमर भारतिये मिसाईल कारिक्रेम के जनक किसे कहा जाता है तो मिसाईल में कौन है दोस्तों या आप सभी भी जानते हैं कि डॉक्टर एपीजे अब्दूल कलाम को मिसाईल में कहा जा जयता है तो इस प्रश्ण का उत्तर ओंगया डॉक्टर APJ अबदूल कलाम को क्या कहता है भारतिय मिसाइल काडिकुर्म के जनक कहा जयता है और इसका अन्य नम से पुकारा बहता है इसको डॉक्टर APJ को कहता है मिसाइल मेन उचलते एगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है दोस 1920 इसवी में ओसयोग अंदलन शुरू हुआ था और दोस्तो प्रश्ण उसी तरह से है कि ओसयोग अंदलन को गंधी जी ने कब वापस लिया था तो दोस्तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा ओप्सन नमर सी बिल्कुल सही है 1922 इसवी में मातमा गंदी ने ओसयोग अंदलन को वापस लिया था और ओसयोग अंदलन शुरूआ था तो चलते अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है दोस्तो अंत्रिक्ष में पहुचने वाला पर्थाम बेखती कौन था तो दोस्तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा ओप्सन नमर ए बिल्कुल सही है यूरी गागरीन यूरी गागरीन जो है दोस्तो यह अंत्रिक्ष में पहला बेखती है जो पहुचा था तो चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है दोस्तो शक्संबत कब से तो चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है दोस्तो आपका दागो और भूल जाओ के नम से किस मिशाईल को जाना जाता है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा ओप्सन नमर डी बिल्कुल सही है नाग को दागो और भूल जाओ किसको कहता है नाग को तो चलते है अगले प्रश्ण की ओर प्रश्ण है 19 नमर चीन की क्रांती कब हुई थी चीन की क्रांती कब हुई थी तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जागा दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि चीन की क्रांती 1912 में हुआ था चीन की क्रांती कब हुआ था 1912 में तो चलते अगले प्रश्ण की ओर प्रश्न है पिर्थिवी मिशाइल का प्रथम परिक्छन कब हुआ था तो इस प्रश्न का उत्तर वो जाएगा आप्सन नम्मर सी बिलकुल सही है 1988 में पीर्थीवी एक मिसाइल है और उसका परिक्षण कब क्या गया था 1988 में उप्षन नमर C बिल्कुलँ सही है अगला प्रशन है दोस्तो और जाने वाली पर्थम महिला कॉन है तो इस प्रशनिके वत्तर हो जाएगा उप्षन नमर ए बिल्कुल चाहिए दोस्तो वेलेंटीना तिरोस्कोवा उप्षन ए बिल्कुल चाहिए है तो चलते अगले प्रश्न की ओर प्रश्न है दोस्तो पानी पत का पर्थम यूद कब लरा गया था तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया 1526 में पानी पत का यूद लरा दोस्तो चलते अगले प्रश्न की ओर प्रश्न है आपका तैस नमर पर्थम भारतिय उपगरां आर्यो भट कब छोड़ा गया था तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा उप्षन नमर डी बिल्कुल सही है 1975 इस भी में आर्यो भट छोड़ा गया था सोव्यात संग रूस से छोड़ा गया था तो चलते अगले प्रश्न की ओर प्रश्न है चंदरमा पर माने भेजने वाला पर्थम देश कौन सा है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा उप्षन नमर बी बिल्कुल सही है USA चंदरमा पर माने भेजने वाला पर्थम देश है तो चलते अगले प्रांस की क्रांती कब हुई थी तो दोस्तों इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका फ्रांस की क्रांती हुआ था 1789 वी में आप्सन नमर C बिल्कुल चाहिए 1789 वी में फ्रांस की क्रांती हुआ था तो चलते एगले प्रश्ण की उर प्रश्ण है 37 धवन अंत्रिक्ष क कहां पर इस्तित है 37 धवन अंत्रिक्स के अंद्र कहां पर इस्तित है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा option number D बिल्कुल सही है श्री हरी कोटा में 37 धवन अंत्रिक्स के अंद्र कहां है अवस्थित है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा दोस्तो अउप्शन नमर B बिल्कुल सही है तिर्वंद्र पूरम में यह दोस्तो तिर्वंद्र में का है विक्रम स्रावाई अंत्रिक्ष के अंद्र तिर्वंद्र तिर्वंद्रम में तो चलते आगले प्रश्ण की ओर प्रस्ण है दोस्तो अगला नम्मर आपका सार्वधिक समय तक अंत्रिक्ष में रहने वाले महिला कौन है इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका आप्शन नम्मर डी बिल्कुल सहे दोस्तो सुचिता विल्यम्स सुचिता विल्यम्स चलते एगले प्रस्ण की ओर सुचिता विल्यम्स सबसे अधिक समय तक अंत्रिक्ष में रहा है प्रस्ण है 29 नम्मर रूस की क्रांती किस वर्स हो जाए थी तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका आप्शन नम्मर सी बिल्कुल सही है 1927 वी में तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका option no do बिल्कुल ज़ाई है एक यूधक टेख है अरज्लीं क्या एक यूधक टेख है जलते एक लिए प्रश्न की ओर प्रश्न आपका एक तिस नमर पानी पत का तिसरा यूद कब लरा गया था तो पानी पत का तिसरा यूद कब लरा गया था तो पानी पत का तिसरा यूद कब लरा गया था तो पानी पत का तिसरा यूद कब लरा गया था तो पानी पत का तिसरा यूद कब लरा तो इस प्रश्निका उत्तर हो जाएगा आपकाortal नमर सी बिरकुल मिखाई था 1966 में तसकन सम्झेता हुआ था तो चले अगले प्रशुन की और प्रश्नि SKY सबसांबंत का प्रारम हुआ था दोस्तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा technology में चलते आगले प्रश्ण ठेजस क्या है 30 नमर ऑतर को झाएगा 6 बल्कुल सी एक लराक कूब 31 पाणी 5 पाणील गया पार गेका दूतिया यूद गरागया तो इस प्रश्नी का उत्राई लगा उप्चन नमर B बिल्कुल चाही है 1526 स्वी में पानीपत का दूत्यय यूद लरा गया और प्रथाम यूध कब लरा गया था 1526 में और तीर्तयय यूद कब लरा गया था 1713भी में 313जड लरा गया था चलते हैं कि पर्थाम यूद्प पर्थाम यूद्प यूद्प पर्षण का है को नहीं परफाम यूद्प विलकुल से दोस्तो डेनिश जीटो प्रथाम यूद्प परियाटक है तो चलते एगले प्रश्न की ओर प्रश्न है तराइन का दुतिया यूद कब हुआ था तराइन का दुतिया यूद कब हुआ था तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा उप्सन नमर B बिल्कुल सही है 1192 स्विम तराइन का दुतिया यूद हुआ था और प्रथम पूछे दोस इस प्रश्निका उत्तर हो जागा दोस्तो आपका आफ्षान नंमर ए बिल्कूल सही है 1949 से 1945 तक दूत्य विशुद कब लड़ा था गया था 1949 से 1945 श्वी तक चलते एगले प्रश्निकी ओर प्रश्न है दोस्तो दूत्य विशुद कब से कब तक लड़ा गया था फिर सिवई क्वशण आगें 1280 से 1914 तक चलते एगले प्रश्ण की ओर प्रस्ण है अंतरीक्ष में जाने वाला परथम भारतीयक कौन है तो आप सभी जानते है दूस्तो राकेश शर्मा भारत के परथम बिकती थे अंतरीक्ष में जाने वाला कौन राकेश शर्मा तो चलते ए गर मानव को भेजने वाला प्रत्थम अंत्रिक चान है तो वह है दोस्ता आपका ओपोलो 11 इसी से मानव चंदरमा पर पहुचा था ओपोलो 11 से चलते एगले प्रस्णित के ओर प्रस्ण है एक तालिस नमबर गांधी इवरीन सम्झोता कब हुआ था गांधी इवरीन सम्झोता हुआ था तो गांधी इवरीन सम्झोता हुआ था उनिस एगले प्रस्णित के ओर प्रस्ण है ग्रिप्स मीशन भारत कवा आया इस प्रस्णिका उत्तर हो जाएक आपका अप्सोन नमर इस बिल्कुल सही है तो आपका option number भी बिल्कुल सही है अंठाउन इशाफ पुर्वे में तो चलते हैं अगले प्रश्न की और प्रश्न है चंद्रम पर पैर रखने वाला पर्थाम बेक्ति कऊन है तो चलते हैं भारतिये सुदूर समवेदी संस्ताओन कहा पर सती था है तो इस प्रेशन का उत्तर हो जाएगा उप्सन नम्मर सी बिल्कुल सहे दोस्तो दहराद दुन में भारतिय सुदूर संवेदी संस्टान का है दहराद दुन में चले दोस्तो आज यह आई तक रहने देते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में सेर करें और अगर आप अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें और घंटी दवा दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो दोस्तों वो आपके मुवाइल पे सबसे पहले जैहीन बंदे मात्रा